हलो दोस्तो, वेलकम बेक टू माई यूटूब चैनल, सुरज पटेल एजूकेशन में आप सभी दोस्तों का फिर से एक बार स्वागत है दोस्तो, काफी स्टुएंट हैं, एमकॉम पार्ट वन, पार्ट टू के स्टुएंट हैं, जिनको इंतजार था उनके एड्मिसन डेट का यस दोस्तो, तो मुंबई उनिवर्सिटी के तरफ से एड्मिसन डेट आ चुका है, जैसे कि इस वक आप मेरे इस स्क्रीन पे देख रहे हो दोस्तो, लेकिन इंपोर्टन है कि किनिका आया है, जो फ्रेशर इस्टुएंट है, जिन्होंने एमकॉम पार्ट वन का एक्जान दे दिया, एमकॉम पार्ट टू में जाने वाले, यह उन इस्टुएंट के लिए है, यह 80-80 इस्टुएंट के लिए है दोस्तो, इधरी उपर लिखा हुआ है, डेट for online submission of examination form and examination fees for October-November 2020-2021 only for repeater and old student July session मतलब दोस्तों कि यह जो form आया है, repeater old student है, जो 80-80 के student है, यह उनके लिए form आया हुआ है यह दोस्तों, तो दोस्तों इसका देख ले, कि जो July session के student है, जिने केटी लग गया है, वो form fill up कर सकते है 20 अगस से लेके 26 अगस तक का तारीक है, अगर एक subject में आप फैल है, तो 450 रुपीज पे एक करना पड़ेगा दो subject में तो 710, तीन subject में तो 1275 देना पड़ेगा और अगर one subject late fees के साथ देते हैं, मतलब कि अगर आपने 26 तारीक तक नहीं भरा, 27 तारीक से लेके 3 September तक का भरा तो दोस्तों, जो 450 था वो 550 हो जाएगा, जो 710 था वो 810 हो जाएगा, जो 1275 था, वो 1375 हो जाएगा ठीके दोस्तों, same condition, same चीज जो m.com part 1 का date था, 20 अगर से लेके 26, same m.com part 2 के student के लिए भी वही date है, ठीके और same चीज, मतलब जो late fees है, इसमें भी 100 रुपीस है, बस m.com part 2 के जितने भी student है, उन्हें 250 conviction charges देना पड़ेगा उसके लावा, जो m.com part 1 के जितने भी थे, वो सब चीज सेम, m.com part 2 के लिए, भी ए, fees and all तारीक है, मतलब date weight सब सेम है, सिर्फ कर्वोकेशन charges आपको extra लग जाता है देर उसके बाद दोस्तों, आप अपना admission जब करोगे, तो आपको important है कि यह पूरा instruction पढ़ना चाहिए, एक बाद देखना चाहिए कि क्या है, आप लोगों के पास mark seat नहीं है, तो कैसे upload करना है, क्या करना है, ठीक है, full detail बताया है कि आपको logging, press logging करना है, कि आपके पहले दि आइडी जो था, D से 70 digit का था, उससे logging करना है, क्या करना है, तो एक पूरा detail आप पढ़ सकते हैं, पूरा detail पढ़ने के लिए दोस्तों, आपको मेरे YouTube चैनल के आप नीचे जाते हैं, डिस्क्रिप्शन में, दोस्तों, डिस्क्रिप्शन में आपको इधर admission link मिल जाता है, करना जरूर, क्योंकि हर detail बताया है, चाहिए वो, एमकोमो, एमेक इस्टोर सभी के लिए, तो आए हम दोस्तों कि आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगा होगा, और अगर वीडियो अच्छा लगा है, तो like से subscribe करना ना भूलिए, फिर से मिलता हूं next वीडियो में, ज जे हित, जे भारत दोस्तों